सहन करना को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। सहन करना को इंग्लिश में आप to bear, to endure या to tolerate कह सकते हैं। B E A R bear, E N D U R E endure या T O L E R A T E tolerate. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसे अपने प्रियजन को खोने का दर्द सहना पड़ा, तो आप कह सकते हैं she had to endure the pain of losing her loved one. She had to endure the pain of losing her loved one. या अगर आप ये कहना चाहें कि व्यक्तिगत विकास के लिए आलोचना सहन करना सीखना आवश्यक है, तो आप कह सकते हैं learning to bear criticism is essential for personal growth. Learning to bear criticism is essential for personal growth.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।